नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका utkarsh classes में और उम्मीद होगी कि आप लोग की दिवाली बहुत ही अच्छी गई होगी और आप लोग जो है फिर से एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ जो है वापस लौटे होंगे अपने पथ पर, यानी अपने परिश्रम के पथ पर, अपने सफलता के पथ पर। तो चलिए उसी उम्मीद के साथ जो है हम फिर से आगे बढ़ेंगे अपने उस जोश सीरीज में, जो कि हम लगातार कार्यक्रम के अनुसार एक एक क्लास जो है आगे बढ़ा रहे थे। तो हम जो है राजव्यवस्था के परिचय के बारे में पढ़ रहे थे। अब आप लोग ये कहोगे कि सर अभी भी राजव्यवस्था का परिचय चल रहा है। बिल्कुल राजव्यवस्था का परिचय चल रहा है दोस्तों, लेकिन राजव्यवस्था के परिचय में आप लोगों ने देखा होगा कि आपको कई शब्दों के अर्थ पता चल रहे होंगे, कई शब्दों के जो विवरण हैं वो आपको पता चल रहे होंगे और एक एक शब्द आपको पता चल रहा है कि संविधान पढ़ते समय या फिर इंडियन Polity पढ़ते समय कितना महत्वपूर्ण होता जाएगा। तो अभी भी हम जो है संविधान के पर, सॉरी राज व्यवस्था के परिचय पर हैं और अब यहाँ पर हम देखेंगे कि आखिर में आ, संविधान क्या होता है। लेकिन ये पढ़ने के पहले मैं आपको जितना पीछे पढ़ाया गया है उसको 10 मिनट में रिव्यू करा देता हूं, क्योंकि जो नए बच्चे भी जुड़ेंगे उनको भी ये पता होना चाहिए कि आखिर में क्या-क्या पढ़ाया गया है। तो चलिए, उम्मीद है कि आप सभी लोग जो है इस वीडियो को शेयर करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना वही कार्यक्रम जोश सीरीज के साथ, जोश के साथ। चलिए, तो शुरुआत जो है हमने राज व्यवस्था के परिचय से किया था और बात किया था कि आखिर में राज व्यवस्था क्या होती है, किस तरीके से होती है। तो हमने शुरुआत में देखा था कि जो राज व्यवस्था है, हमने शुरुआत में देखा था कि जो राज व्यवस्था है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, राज्य से और व्यवस्था से। आखिर में ये राज व्यवस्था आई कहाँ से? तो हमने शुरू से ही देखा था कि Polity शब्द, Polity जो हम पढ़ते हैं, Polity शब्द में पोली शब्द का अर्थ है नगर राज्य और यह शब्द ग्रीक से संबंधित है। और एक किताब है पॉलिटिक्स, ठीक है ना, जिसकी रचना कौन किया था? अरस्तु ने किया था। अरस्तु कौन था? प्लेटो का शिष्य था, ठीक है ना। और हमने पहले ही बात किया था कि अरस्तु एक व्यवहारवादी, एक व्यवहारिक विचारक है और प्लेटो एक आदर्शवादी विचारक था। जो भी बच्चे नए जोड़ रहे हैं ध्यान में रखिए, ये सब पढ़ा दिया गया है। अब हम उसे आगे ले चल रहे हैं, लेकिन इसे थोड़ा सा रिव्यू कर रहे हैं।
मैंने आपको बताया था कि अरस्तु और एक तरफ मैंने लिखा था चाणक्य के बारे में, ठीक है ना। यहाँ हम यूनान को देख रहे हैं, ठीक है ना, और यहाँ हम भारत के बारे में देख रहे हैं, यहाँ हम भारत के बारे में देख रहे हैं। तो अरस्तु है, उसका जन्म तीन सौ चौरासी बीसी में हुआ था, चाणक्य का जन्म तीन सौ सत्तर बीसी, यानी कि लगभग लगभग एक ही टाइम पीरियड है। अरस्तु के के द्वारा एक किताब लिखी गई थी पॉलिटिक्स, जिसके अनुसार अब राजनीतिक विज्ञान का अरस्तु को जनक भी माना जाता है। एक किताब है इसकी हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स, यानी आप देखोगे तो यहाँ लिखा है जीव विज्ञान का जनक, और इसकी किताब भी जो है हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स पे लिखी गई है। अरस्तु का शिष्य कौन था? सिकंदर था। आप देखो यहाँ पर चाणक्य ने जो है एक किताब लिखा जिसका नाम था अर्थशास्त्र, और चाणक्य का शिष्य कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य। आप देखोगे तो चाणक्य को भारतीय राजनीति का जनक माना जाता है, भारतीय राजनीति का जनक माना जाता है। साथ साथ <clears throat> हमने देखा था कि राज व्यवस्था में राज्य शब्द का अर्थ क्या है और आखिर में राज्य बनता कैसे है, इन चीजों को भी देखा था। तो हमने देखा था कि राज्य के चार आवश्यक तत्व हैं, ये पेपर में लगातार पूछा जाता है, एक निश्चित क्षेत्र, जनसंख्या, सरकार और संप्रभुता। लेकिन हमने भारतीय राजनीतिक चिंतन में राज्य के सात अंग देखे थे, राजा, मंत्री, दुर्ग, कोष, सेना, देश और मित्र। आपसे जब भी कभी पेपर में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि राज्य के कितने तत्व होते हैं या फिर कितने भाग होते हैं, आप चार ही बताएंगे। कितना बताएंगे? चार। लेकिन जब आपसे पूछा जाएगा कि भारतीय राजनीतिक चिंतन के अनुसार राज्य के कितने अंग होते हैं, तब क्या बताएंगे? सात। जब ये भारतीय राजनीतिक चिंतन जुड़ेगा तब यहाँ पे सात आएगा, नहीं तो नॉर्मल तरीके से कितने अंग होते हैं? चार अंग होते हैं दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो हमने देखा था कि एक निश्चित क्षेत्र क्या होता है, जनसंख्या क्या होती है, सरकार क्या होता है और संप्रभुता क्या होती है। इन चारों के बारे में हम लोगों ने सही तरीके से जाना था और एक एक करके पढ़ा था। आगे बढ़ते हैं। हमने सरकार, जो ये शब्द सरकार आया था, इसे जो है हमने एक ब्रीफ नॉलेज लिया था कि सरकार के तीन अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका का काम है कानून का निर्माण करना, कार्यपालिका का काम है कानून को लागू करना और न्यायपालिका का काम है कानून को बनाए रखना। साथ साथ मैंने ये भी बताया था कि जुडिशियल का काम और भी है, जैसे संविधान की, संविधान की व्याख्या करना। किसकी व्याख्या करना? संविधान की व्याख्या करना। साथ साथ मैंने ये भी बताया था कि फंडामेंटल राइट्स का रक्षक भी कौन है? सर्वोच्च न्यायालय। यानी कि न्यायालय जो है सर्वोच्च न्यायालय है। हमारे यहाँ जो है हम बोलते हैं कि फंडामेंटल राइट्स का रक्षक किसे माना जाता है? जुडिशरी को माना जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
तो हमने जो है एकात्मक व्यवस्था और संघात्मक व्यवस्था देखा था कि आखिर में ये दोनों होता क्या है। मैं शॉर्ट फॉर्म में समझा दे रहा हूँ कि एकात्मक व्यवस्था में केंद्र शक्तिशाली होता है, सर्वे सर्वा केंद्र होता है, सब कुछ केंद्र होता है। लेकिन जब हम संघात्मक व्यवस्था की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर केंद्र और राज्य दोनों को अधिकार मिला होता है संविधान के द्वारा। तो इतना समझिए कि एकात्मक व्यवस्था में एक है जिसके पास सारी शक्तियां हैं, संघात्मक व्यवस्था में दो यानी केंद्र और राज्य दो संस्थाएं हैं जिनमें शक्तियों का बंटवारा किया गया है। साथ साथ ये जितने भी नीले कलर में दिख रहे हैं आपको, जितने भी देश देख रहे हैं, चाहे ये आपका ब्रिटेन हो जाए, चाहे आपका ग्रीनलैंड हो जाए, चाहे आपका चिली हो जाए, चाहे ये बांग्लादेश हो गया, चाहे न्यूजीलैंड हो गया आपका, अफ्रीका में कई सारे कंट्री हैं, ये आपका यूक्रेन हो गया, ये सब क्या हैं? ये सब के सब एकात्मक व्यवस्था वाले हैं। जितने भी आप ग्रीन में देख रहे हो, आ, रशिया को देख रहे हो आप, भारत को देख रहे हो, पाकिस्तान को देख रहे हो, यहाँ पे आप साथ साथ जो है आप यूएसए को देख रहे हो, कनाडा को देख रहे हो, जितने भी ऑस्ट्रेलिया को देख रहे हो, अर्जेंटीना को देख रहे हो, इधर जो है सब के सब क्या हैं, संघात्मक देश हैं। ठीक है, आगे बढ़ें तो फेडरल गवर्नमेंट और यूनिटरी गवर्नमेंट में मैंने आपको अंतर भी बताया था कि आखिर में दोनों में अंतर क्या है। इधर फेडरल गवर्नमेंट है, इधर यूनिटरी गवर्नमेंट है। फेडरल गवर्नमेंट में हमने देखा था कि दो लेवल की सरकारें होती हैं, साथ साथ जो है पॉलिटिकल पावर्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूट होते हैं दो लोगों में। कॉन्स्टिट्यूशन लिखित होता है लेकिन कठोर होता है, रिजिड होता है, और two different types of law होते हैं, एक सेंट्रल के और एक आपके स्टेट के। यूनिटरी गवर्नमेंट में देखा था कि यहाँ पे सिर्फ एक लेवल की सरकार होती है, उसे या तो हम सेंट्रल गवर्नमेंट कहते हैं या नेशनल गवर्नमेंट कहते हैं। पॉलिटिकल पावर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास होती है और जो कॉन्स्टिट्यूशन है वह लचीला होता है और मैक्सिमम टाइम क्या होता है, अनकोडिफाइड यानी कि अलिखित रूप में होता है। और साथ साथ only one set of law होता है, यूनिफॉर्म होता है, सभी राज्यों के लिए केंद्र के लिए एक कानून होता है जो केंद्र के द्वारा बनाया जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं तो आगे हमने देखा था कि <clears throat> हाँ, लोकतंत्र के बारे में देखा था, डेमोक्रेसी के बारे में देखा था, और सबसे पहले देखा था कि लोकतंत्र दो शब्दों से मिलकर बना है, लोक और तंत्र। जो है लोक शब्द संस्कृत का शब्द है और इसका अर्थ होता है जनता होता है, तंत्र का अर्थ शासन और शक्ति से है। अर्थात हम कह सकते हैं कि लोकतंत्र का अर्थ जनता का शासन है। जो बच्चे नए जुड़े हैं, यदि वो सोच रहे हैं कि मैं इतना तेज़ी से क्यों पढ़ा रहा हूँ, तो ये सारी क्लासेस हो चुकी है। मुझे नए टॉपिक पर आना है, लेकिन <clears throat> हमारा जो कार्यक्रम होता है हम हर क्लास में थोड़ा बहुत दोहराते हुए चलते हैं, तो इसीलिए हम इस क्लास में भी, चाहे ये ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, हम ये कार्यक्रम हर क्लास में करते हैं कि जितना पीछे पढ़ाया है उतना कम से कम थोड़ा बहुत दोहरा दिया जाए। तो इसलिए जो है जल्दी जल्दी जो है मैं बस कुछ जो मेन मेन शब्द हैं उनको पढ़ रहा हूँ।
साथ साथ डेमोक्रेसी शब्द जो है वो ग्रीक के दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है डेमोस और एक है क्रेटस। यानी कि डेमोस का अर्थ होता है आम जनसाधारण और क्रेटस का अर्थ होता है शासन यानी ताकत, और इसका मतलब निकलता है जनसाधारण लोगों का शासन। यहाँ भी जनता आ रही है जो है। और अगर आपसे कभी पूछा जाए कि सबसे पहले डेमोक्रेटिक कंट्री किसे कहते हैं या फिर डेमोक्रेसी कहाँ देखने को मिलती है, तो आप देखिए एथेंस के ग्रीक शहर से जो है इसकी शुरुआत हुई है। आगे बढ़ें तो लोकतंत्र क्या है, उधर अब्राहम लिंकन जी हैं और इधर जनता है जो कह रही है कि पावर हमारे पास है, पावर हमारे द्वारा दी जाती है और हम ही सब कुछ हैं। तो लोकतंत्र की परिभाषा के अनुसार जो है जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा शासन है। ये अब्राहम लिंकन जी ने, अब्राहम लिंकन ने ये परिभाषा दी थी और, और अब्राहम लिंकन सोलहवें राष्ट्रपति थे यूएसए के। यहाँ कुछ विचारक हैं, उन्होंने जो है लोकतंत्र का अर्थ समझाया है। इन शब्दों को देखेंगे आप तो लगातार आपको इसमें जो मेन शब्द मिलेगा वो जनता शब्द मिलेगा और समुदाय शब्द मिलेगा। तो समुदाय भी किससे मिलकर बनती है? जनता से ही मिलकर बनती है। तो आप यहाँ देखोगे तो यहाँ पे जनता और समुदाय सबसे ज़्यादा है, यानी कि लोकतंत्र का अर्थ ही सारे विद्वान निकाल रहे हैं कि जहाँ जनता सर्वे सर्वा हो उसे जो है लोकतंत्र कहते हैं। आगे बढ़ते हुए हमने देखा था कि सामान्यतः लोकतंत्र जो है दो प्रकार का होता है, एक होता है प्रत्यक्ष लोकतंत्र, एक होता है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। मैं आपको थोड़ा तेजी से यहाँ पे ले जाऊंगा। जो प्रत्यक्ष लोकतंत्र होता है वहाँ पर सीधे जनता जो है देश के मुखिया को चुनती है और निर्णय निर्माण में जो है सीधे रूप से भागीदारी भी करती है। और अभी जो है प्रेजेंट टाइम में स्विट्जरलैंड जो है वह डायरेक्ट डेमोक्रेसी का एग्जाम्पल माना जाता है। <clears throat> हालांकि जब आप डीप में देखेंगे तो पूरे स्विट्जरलैंड में प्रत्यक्ष लोकतंत्र नहीं है, लेकिन जो स्विट्जरलैंड का सेंटर रूप दिखता है वहाँ पर हमें प्रत्यक्ष लोकतंत्र दिखता है। और मैंने ये भी बताया था कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र के कुछ विशेषताएं भी होती हैं, दो तीन विशेषताएं मैंने बताया था। जैसे एक होता है जनमत संग्रह, आप पिछले वीडियो में जाकर देख सकते हैं जनमत संग्रह। एक मैंने बताया था पहल और एक बताया था मैंने रिकॉल। ये जो है आपको डायरेक्ट डेमोक्रेसी में देखने को मिल जाएगा। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, इसमें जो है मतदाता अपनी ओर से कानून बनाने के लिए प्रतिनिधियों को चुनती है और जो प्रतिनिधि होते हैं वो देश की मुखिया को चुनते हैं। यही कारण है कि अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को प्रतिनिधि लोकतंत्र भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अप्रत्यक्ष लोकतंत्र को प्रतिनिधि लोकतंत्र भी कहते हैं। उदाहरण के रूप में भारत, यूएसए, ब्रिटेन, फ्रांस इत्यादि। और वर्तमान समय में अधिकतम देशों में कौन सा लोकतंत्र पाया जाता है? अप्रत्यक्ष लोकतंत्र पाया जाता है। कौन सा? अप्रत्यक्ष लोकतंत्र पाया जाता है। साथ साथ अप्रत्यक्ष लोकतंत्र भी दो प्रकार का होता है, एक होता है संसदीय और एक होता है अध्यक्षात्मक। आगे देखिए, आपको देखने को मिलेगा कि अप्रत्यक्ष लोकतंत्र दो प्रकार का होता है, संसदीय लोकतंत्र और अध्यक्षात्मक लोकतंत्र। संसदीय लोकतंत्र क्या है? जहां पर कार्यपालिका का वास्तविक मुखिया प्रधानमंत्री होता है उसे संसदीय लोकतंत्र कहते हैं। और जहां पर कार्यपालिका का वास्तविक मुखिया कौन होता है? राष्ट्रपति होता है, उसे हम जो है अध्यक्षात्मक लोकतंत्र कहते हैं। एग्जाम्पल के रूप में आप यूएसए को ले सकते हैं। साथ साथ आगे बढ़े थे तो हमने गणतंत्र शब्द का अर्थ देखा था कि आखिर में गणतंत्र का मतलब क्या होता है। आखिर में गणतंत्र का मतलब क्या होता है? तो गणतंत्र जो है एक ऐसी शासन प्रणाली है जिसमें हर चीज़ जो है सार्वजनिक होती है, किसी पर्टिकुलर व्यक्ति का नहीं होता। साथ साथ जो देश का मुखिया होता है, जो इसका सबसे मेन लाइन है वो यही है कि जो देश का मुखिया है, देश का मुखिया है वो क्या होता है? चुना गया होता है, चुना होता है, वंशानुगत नहीं होता। चुना होता है, वंशानुगत नहीं होता, वंशानुगत नहीं होता। तो आप इस बात को जो है आराम से समझ सकते हैं कि किस देश में देश का मुखिया वंशानुगत है और किस देश में आप देखोगे कि चुना हुआ है। जैसे भारत में क्या है, देश का मुखिया चुना हुआ होता है। अमेरिका में क्या है, देश का मुखिया चुना हुआ रहता है। लेकिन ब्रिटेन में देखिए देश का मुखिया जो है चुना हुआ नहीं है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे लोकतंत्र और गणतंत्र में क्या अंतर है इसके बारे में दिया हुआ है, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा। जो है स्लाइड आपके पास है। मैंने पिछली क्लास में जो है यहाँ पे बता दिया था कि आखिर में लोकतंत्र और गणतंत्र में क्या अंतर है। आगे चलिए तो हमने कुछ ऐसे एग्जाम्पल देखे थे, ऐसे देश जो प्रजातंत्र तो हैं लेकिन गणतंत्र नहीं है। तो प्रजातंत्र हैं यानी कि डेमोक्रेसी तो है वहाँ पर, लेकिन गणतंत्र नहीं है। मतलब देश का जो मुखिया होता है, देश का मुखिया होता है वह जनता के द्वारा नहीं चुना जाता। तो ऐसे कौन से हैं? इंग्लैंड है, स्पेन है, स्वीडन है, Norway, Denmark, Netherland, Malaysia, Australia, New Zealand, Japan. ये सारे जो है ये आपके ऐसे देश हैं जो प्रजातंत्र हैं लेकिन गणतंत्र नहीं हैं। और कुछ ऐसे देश जहां पर देश का मुखिया तो चुना जाता है, यानी गणतंत्र तो है लेकिन प्रजातंत्र नहीं है, यानी कि वहां पर जो चुनने की प्रक्रिया है वह लोकतंत्र जैसा नहीं दिखता। जैसे रशिया हो गया आपका, चीन है, क्यूबा है, उत्तरी कोरिया है, ये सब।
चलिए अब हम अपने टॉपिक पर आएंगे जो आज का टॉपिक है। देखिए पंद्रह मिनट में हमने जो है इतना सब कुछ एक बार दोहरा लिया, हमारे मन और मस्तिष्क में वो सब कुछ आ गया जो हमने पीछे पढ़ा था। तो संविधान, आखिर में संविधान क्या होता है, आखिर में संविधान का मतलब क्या है, हम संविधान को क्यों पढ़ते हैं, आखिर में जितनी भी कंट्री हैं, हाँ, वो अपने संविधान को किसी न किसी रूप में रखती हैं। हो सकता है कि कोई संविधान लिखित है और कोई संविधान अलिखित है, लेकिन अलिखित का मतलब ये नहीं होता है कि वहाँ का संविधान लिखा ही नहीं है। अगर ऐसे होगा तो उसे हम मौखिक कहेंगे और कोई भी संविधान मौखिक नहीं होता है, ठीक है ना। हो सकता है परंपराएं मौखिक हों, हो सकता है रूढ़ियाँ मौखिक हों, ठीक है ना, हो सकता है कहानियाँ मौखिक हों, लेकिन <clears throat> संविधान मौखिक होने का चांस नहीं होता है। हालांकि सामान्यतः जो है कुछ जगहों पर यह लिख दिया जाता है कि संविधान मौखिक होता है, लेकिन संविधान मौखिक नहीं होता, या तो लिखित होता है या तो अलिखित होता है। अलिखित का मतलब जानते हैं दोस्तों, सिंपल सी बात है कि वो संविधान एक समय में नहीं लिखा गया, वो संविधान निरंतर जो नियम बनते गए, <clears throat> जो परंपराएं थी उनको लेते हुए, जो नए नए कोर्ट्स के डिसीजन आते गए उनको लेकर जो है नियम कानून बनते गए, वह अलिखित संविधान है, ठीक है। तो अभी हम उसके बारे में आगे पढ़ेंगे और यहाँ देखते हैं कि आखिर में संविधान का मतलब क्या होता है। आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बताइए कि आखिर में संविधान है क्या, आपके विचार से संविधान क्या होना चाहिए, ठीक है। और आप ये सोचिएगा कि आखिर में संविधान से हमें मिलता क्या है। अगर संविधान न होता तो क्या शासन व्यवस्था न चलती? जरा सोचिए कि क्या जब राजतंत्र था, जब राजतंत्र था तो क्या उस समय संविधान था? और अगर उस समय संविधान था तो कैसा संविधान रहा होगा? या फिर यदि संविधान नहीं था तो देश की शासन व्यवस्था कैसे चलाई जाती थी, राज्यों की शासन व्यवस्था कैसे चलाई जाती थी? तो आइए इसी कड़ी में जो है हम एक नया टॉपिक लेते हैं संविधान का, कि आखिर में संविधान का मतलब क्या होता है। तो जैसे ही हम संविधान की बात करते हैं हमारे दिमाग में तुरंत एक शब्द आ जाता है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। क्या शब्द आता है? Constitution of India. और ऐसे ही आपका संविधान का जो ऊपर का पेज है ये छपा हुआ है और ऐसे ही कलाकृतियाँ बनी हुई है। इसमें देखिए आपको कमल का फूल, इसमें जो है आपको ये कमल का फूल दिख जाएगा। और हमारे संविधान देखिए यहाँ भी कमल का फूल बना हुआ है, ठीक है ना।
और हमारे संविधान को सजाने सजाने का काम जो किया था वो नंदलाल बोस ने किया था, शांति निकेतन के लोगों ने किया था और उसी में नंदलाल बोस जो है वो मेन थे। उन उन्हीं की देख रेख में जो है हमारे संविधान को सजाने का काम किया गया था। संविधान के जब आप अंदर पृष्ठों को देखेंगे, जो मूल संविधान है, तो हर पृष्ठ में जो है कलाकारी की गई है, उसके किनारे किनारे जो है आकृतियाँ बनाई गई हैं, चित्र बनाए गए हैं और चित्र जो है वो संदेश देते हैं कि आखिर में कौन सी चीज़ क्या है, किस प्रकार से है। तो चलिए हम बढ़ते हैं संविधान के तरफ और देखते हैं संविधान क्या है। मैंने डिटेल में लिखा है, मैं आपको एक एक करके समझाता चला जाऊंगा, धैर्य रखिएगा, संविधान के बारे में आपको डाउट नहीं रहेगा, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि संविधान क्या है। संविधान क्या है, तो व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशन. तो देखिए, संविधान जब हम इसे पढ़ेंगे तो हमें एक एक चीज क्लियर होगा, हर वो शब्द आएंगे, मैं शब्दों को समझाऊंगा, आप निश्चिंत रहिए। संविधान मूल सिद्धांतों या स्थापित नजीरों का एक समुच्चय है। नजीर का मतलब होता है उदाहरण, नजीर का मतलब होता है उदाहरण, एग्जाम्पल। सिद्धांतों या स्थापित नजीरों का एक समुच्चय, समुच्चय का मतलब क्या होता है? आ, एक साथ रखना, एक साथ रखना। समुच्चय है जिससे कोई राज्य या अन्य संगठन अभिशासित होता है। अभिशासित का मतलब होता है चलता है, रेगुलेट होता है। तो संविधान मूल सिद्धांतों या स्थापित नजीरों का एक समुच्चय है जिससे कोई राज्य या अन्य संगठन अभिशासित होते हैं। साथ साथ वह किसी संस्था को प्रचालित करने के लिए, यानी कि चलाने के लिए, प्रचालित करने के लिए बनाया हुआ संहिता या दस्तावेज है। संहिता या दस्तावेज है। यह प्रायः लिखित रूप में होता है। देखिए, यह प्रायः लिखित रूप में होता है, हो सकता है कि कुछ जगहों पर अलिखित रूप में भी हो। इसमें जो है कहीं से आपको दिक्कत नहीं होना चाहिए। प्रायः लिखित रूप में होता है, यानी सामान्यतः संविधान लिखित रूप में होता है। यह वह विधि है, विधि मतलब कानून, यह वह विधि है जो किसी राष्ट्र के शासन का आधार है। अगर हम देखें तो चाहे वो भारत हो, चाहे यूएसए हो आपका, ये सभी जगह पर संविधान लिखित रूप में है और इसी के अनुसार जो है ये चलाए जाते हैं जो देश हैं। क्योंकि अगर संविधान लिखित रूप में आपको नहीं मिलेगा तो आपका जो शासन है उसका आधार क्या होगा, उसे चलाया कैसे जाएगा। तो यहाँ लिख रहा है कि शासन का आधार है, उसके चरित्र संगठन को निर्धारित करती है, किसके? राष्ट्र के, तथा उसके प्रयोग विधि को बताती है, किसको? राष्ट्र को। यह राष्ट्र की परम विधि है। परम विधि का मतलब क्या होता है? जो सबसे ऊंची विधि हो। तथा विशेष वैधानिक स्थिति का उपभोग करती है। सभी प्रचालित कानूनों का को अनिवार्य रूप से संविधान की भावना के अनुरूप होना चाहिए। देखिए कितना अच्छी बात लिखी है। सभी प्रचलित कानूनों, क्या है, प्रचलित कानूनों को अनिवार्य रूप से, यानी कि यहाँ वैकल्पिक नहीं है, अनिवार्य रूप से संविधान की भावना के अनुरूप होना चाहिए और यदि वे इसका उल्लंघन करेंगे तो वे असंवैधानिक घोषित कर दिए जाते हैं। यानी कि देश में यदि कोई सामान्य कानून है या फिर जो परंपराएं भी चल रही हैं वह भी संविधान के अनुसार होना चाहिए। यदि ऐसा नहीं होगा तो जो सामान्य कानून है या जो परंपराएं हैं उसे शून्य घोषित कर दिया जाएगा, यानी असंवैधानिक घोषित किया कर दिया जाएगा। मतलब है कि वह संविधान के अनुसार नहीं है। अभी जब हम आगे चलेंगे तो <clears throat> देखिए असंवैधानिक, सबसे पहले तो <clears throat> कुछ शब्दों को समझ लें, क्योंकि आपको हो सकता है कि दिक्कत हो इन शब्दों को समझने में। देखो, एक होता है संवैधानिक, एक होता है संवैधानिक, एक होता है गैर संवैधानिक। क्या होता है? गैर संवैधानिक। और एक होता है असंवैधानिक, असंवैधानिक। तीनों के बारे में समझ लीजिए कि आखिर में तीनों है क्या। एक होता है सांविधिक शब्द भी होता है, आगे आएगा मैं बताऊंगा। संवैधानिक का मतलब है जो संविधान में दिया है, जो संविधान में लिखित रूप से है, जो संविधान में लिखित रूप से है। गैर संवैधानिक का मतलब होता है कि संविधान के अनुसार तो है, संविधान के अनुसार है, लेकिन संविधान में नहीं है, लेकिन संविधान में लिखित नहीं है, संविधान में लिखित नहीं है। और जब असंवैधानिक की बात करते हैं, इसका मतलब संविधान के अनुसार नहीं है, संविधान के अनुसार नहीं है। तो इन तीनों का अर्थ ध्यान में रखिएगा, क्योंकि इन शब्दों को लगातार प्रयोग किया जाता है। इंग्लिश में इसे कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन, ये होता है नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल और ये होता है अनकॉन्स्टिट्यूशनल, ठीक है ना। तो कभी-कभी हमारे दिमाग में गैर संवैधानिक का मतलब आ जाता है असंवैधानिक, तो नहीं, ऐसा नहीं है, ये शब्द अलग-अलग हैं। इसीलिए मैंने आपसे एक वादा किया है और कोशिश कर रहा हूँ कि जो शब्द एक जैसे दिखते हैं लेकिन उनके भाव अलग हैं, अर्थ अलग हैं, लेकिन एक जैसे दिख रहे हैं, ठीक है ना, वहाँ आपको कन्फ्यूजन होता है। तो उन चीज़ों को जो है एक ऐसी सीरीज चलाया जाए जिसमें कि आपको हर एक शब्द क्लियर किए जाएं, आखिर में इसका मतलब क्या है और संविधान में इसको क्यों यूज किया गया है यहाँ पर, ठीक है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उस सीरीज को लाया जाए, अभी प्रक्रिया जो है चल रही है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि ये तीनों शब्द जो है आपको समझ में आया होगा कि आखिर में इन तीनों शब्द का मतलब क्या है। अगर समझ में आया है तो आप लोग यस या नो जो भी है उसे क्लियर करके लिख दीजिए, मैं देख लूँ कि आखिर में आप लोग को समझ में आया है कि नहीं। ठीक ठीक, हाँ ठीक है। चलिए, तो आप लोग को ये बातें जो है समझ में आ गई हैं। आगे बढ़ते हैं, अभी तो हम पीछे ही जाएंगे क्योंकि जो आ, बताना है। हाँ, या किसी देश या संस्था द्वारा निर्धारित, किसी देश या संस्था द्वारा निर्धारित किए गए वह नियम जिसके माध्यम से उस देश या संस्था का सुचारू ढंग से संचालन हो सके, उसे उस देश या संस्था का संविधान कहा जाता है। किसी भी देश का संविधान उस देश की राजनीतिक व्यवस्था, देखिए यहाँ पे किसी भी देश का संविधान उस देश की राजनीतिक व्यवस्था, न्याय व्यवस्था, नागरिकों के हितों की रक्षा करने का एक मूल ढांचा होता है जिसके माध्यम से उस राष्ट्र के विकास की दिशा का निर्धारण होता है। जब आप ये चीज़ पढ़ रहे हो कि संविधान क्या है तो आपको कुछ बातें क्लियर हो रही हैं कि संविधान में कुछ कानून लिखे होते हैं, कानूनों का समुच्चय होता है। साथ-साथ संविधान के द्वारा हमें पता चलता है उस देश की संस्कृति क्या है, संविधान के द्वारा पता चलता है कि उस देश की सभ्यता क्या है, उस देश में किन चीज़ों को परंपराओं में ढाला गया है। संविधान से ये पता चलता है कि आखिर में जो हमें अधिकार मिले हुए हैं वो कौन से अधिकार हैं। संविधान से हमें यह पता चलता है कि जो सरकार के अंग हैं, जो सरकार के अंग हैं, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका, उनके बीच में संबंध कैसे हैं।
What is relation between the legislative, executive and judiciary? क्या वहाँ पर विधायिका मजबूत है, न्यायपालिका कमज़ोर है, जैसे कि एकात्मक शासन व्यवस्था में? क्योंकि एकात्मक शासन व्यवस्था में क्या होता है, वहाँ पर विधायिका मजबूत होती है और जो न्यायपालिका है वह पूर्ण रूप से स्वतंत्र नहीं होती है। लेकिन संघात्मक व्यवस्था में जब आप लोगों ने पढ़ा था तो आप लोगों ने देखा था कि वहाँ पर विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका एक बैलेंस करके चल रहे हैं, क्योंकि तीनों में शक्तियों का क्या किया गया है, पृथक्करण किया गया है, शक्तियों को बांटा गया है। मतलब कि वहाँ पर न्यायपालिका स्वतंत्र रूप से काम कर रही है। तो संविधान हमें यह बताता है कि आखिर में राज्यों के यानी सरकार के तीनों अंगों में क्या अंतर है या फिर क्या संबंध है। साथ साथ संविधान हमें यह बताता है कि what is relation between the government and citizens, यानी वहाँ के जो पीपल हैं, यानी कि सरकार और नागरिकों के बीच में किस प्रकार के संबंध हैं, तानाशाही रवैये वाले संबंध हैं या लोकतांत्रिक तरीके से संबंध हैं, इन संबंधों को या फिर राजतंत्र वाला संबंध है, इन संबंधों को जो है संविधान हमें एक एक करके बताता है। अगर मैं एक बात बोलूं तो जो भारत का संविधान है वह ये लगातार आपसे कहता रहता है कि कि मैं तुम्हारे हर एक समस्या का जवाब हूँ, मैं तुम्हारे हर एक समस्या का हल हूँ, कभी समय मिले तो मुझे पढ़ना, मैं भारत का संविधान हूँ। ये बात भारत का संविधान लगातार कहता है। हालांकि आइए अभी हम संविधान पे चल रहे हैं और हमने देखा कि आखिर में संविधान क्या है। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए हमें दिखेगा संविधान के प्रकार। हमें क्या दिखेगा? संविधान के प्रकार। और आप लोगों ने ये सब चीज़ें पढ़ा होगा, लेकिन मैं आपके लिए लाया हूँ कि किस आधार पर संविधान के कौन-कौन से प्रकार होते हैं, इन चीज़ों को लाया हूँ। तो जैसे देखिए, जब हम संविधान के प्रकार के बारे में देखते हैं तो विषय वस्तु के आधार पर संविधान दो प्रकार का हो जाता है, लिखित और अलिखित। संशोधन के आधार पर लचीला और कठोर हो जाता है, बताऊंगा अभी ये क्या है। संघ के आधार पर यानी यूनियन के आधार पर एकात्मक संविधान और संघात्मक संविधान हो जाता है। और उत्पत्ति के आधार पर एक विकसित हो जाता है और एक निर्मित संविधान होता है। आखिर में इसका मतलब क्या है, एक एक करके समझिए। उत्पत्ति के आधार पर दिया है कि लिखित और अलिखित, लिखित और अलिखित। देखिए संविधान का जो प्रकार है उत्पत्ति के आधार पर, अच्छा यही मेन है, उत्पत्ति के आधार पे ही जो है, उत्पत्ति के आधार पर संविधान। यही मेन है, जब आपसे पेपर में पूछा जाए तो आप यही बताएंगे कि दो प्रकार का संविधान होता है। कौन कौन सा? एक है लिखित और एक है अलिखित। एक है लिखित और एक है अलिखित, ठीक है। तो लिखित संविधान क्या है? तो ध्यान रखिएगा, लिखित संविधान में जो नियम होते हैं, हाँ, उपनियम होते हैं, ठीक है ना, ये उपनियम हो गए, आदेश हो गए, ठीक है ना, ये सब क्या होते हैं? लिखित होते हैं। ये सब क्या होते हैं? लिखित होते हैं। अर्थात लिखित संविधान जो है वह कहीं ना कहीं एक समय में बनाया गया होता है। लिखित संविधान क्या होता है? एक समय में बनाया गया संविधान है। एक समय में, एक समय में कुछ लोगों के द्वारा, एक समय में कुछ लोगों के द्वारा बनाया जाता है। ये कुछ लोगों के द्वारा जो है बनाया जाता है। साथ साथ अलिखित संविधान, अलिखित संविधान में कुछ चीज़ें जो आपको लगातार देखने को मिलेंगी, ये पर्टिकुलर एक समय में बनाया नहीं जाता, एक समय में नहीं बनाया जाता, एक समय में नहीं बनता, एक समय में नहीं बनता। जैसे जैसे कानून बनाए जाते हैं, सामान्य कानून, वह आगे जो है लगातार चलते रहते हैं, उसे ही अलिखित रूप में कह दिया जाता है। यानी कि एक समय में एक ग्रुप के द्वारा नहीं बनाया जाता। साथ साथ अलिखित संविधान में हमें परंपराओं का रोल बहुत ज़्यादा दिखता है, परंपराओं का रोल दिखता है, परंपराओं का रोल दिखता है। साथ साथ अलिखित संविधान में हमें लगातार ये दिखता है कि जो न्यायालयों द्वारा निर्णय है, जो न्यायालयों द्वारा निर्णय है, न्यायालयों द्वारा निर्णय, वह भी काम आता है इसमें। न्यायालयों द्वारा जो दिए गए निर्णय हैं वह कानून के रूप में काम आते हैं, कानून के रूप में काम आते हैं, कानून के रूप में कार्य आते हैं, ठीक है ना। तो यानी कि आप देखोगे कि लिखित और अलिखित संविधान जो हैं वह अपने एक विशेषता को लेकर चल रहे हैं। अगर आप देखो लिखित संविधान के लिए, तो अगर एग्जाम्पल लेना चाहो तो विश्व का फर्स्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन किसे माना जाता है? यूएसए को माना जाता है। पूर्ण लिखित संविधान यूएसए को माना जाता है, ठीक है ना। इसमें एक देश है मोरक्को, ठीक है ना, मोरक्को में भी जो है संविधान लिखा हुआ था, लेकिन उसका पूर्ण लिखित संविधान नहीं था। लेकिन यहाँ पर जो यूएसए है, इसका पूर्ण लिखित संविधान है, एक जगह पर बैठ के लिखा गया है। आप जानते होंगे कि फिलाडेल्फिया सम्मेलन, फिलाडेल्फिया सम्मेलन जो हुआ था वह अमेरिका के यानी यूएसए के संविधान को बनाने के लिए ही हुआ था। जैसे आप कह सकते हो कि भारत, एग्जाम्पल दे सकते हो, भारत का संविधान जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बन के तैयार हो गया और 26 जनवरी 1950 को क्या हुआ, पूर्ण रूप से लागू हो गया। तो भारत का संविधान भी क्या है, लिखित है। नई दिल्ली में जो है संविधान सभा बैठी और संविधान सभा ने जो है बैठकर भारत का संविधान बनाया। एक क्वेश्चन आता है कि who are making of the Indian Constitution? Doctor B R Ambedkar, Constituent Assembly, Pandit Jawaharlal Nehru and drafting committee. तो मैक्सिमम लोग एक आंसर देते हैं doctor B R Ambedkar. No, it is wrong answer. I know doctor B R Ambedkar is also important person in the Constituent Assembly, but Doctor B R Ambedkar was a only one Doctor B R Ambedkar was a making of the Indian Constitution, not possible. सिर्फ एक व्यक्ति संविधान बना दे ये पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए जो इसका राइट आंसर होगा वह होगा संविधान सभा, क्योंकि संविधान बनाने के लिए संविधान सभा बनाई गई थी। तो इसीलिए ध्यान में ध्यान रखिएगा बच्चों कि संविधान, भारत के संविधान को संविधान सभा ने बनाया है, ठीक है ना, कोई और नहीं, पर्टिकुलर किसी व्यक्ति ने नहीं बनाया है। प्रारूप समिति जो थी वो संविधान के प्रारूप को तैयार की थी कि आखिर में कौन सा चीज़ कहाँ पर होगा, किस प्रकार से होगा, क्या-क्या चीज़ें होंगी, ठीक है ना। हाँ, डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब को फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है क्योंकि वो प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी थे और संविधान बनाने में बहुत बड़ा योगदान भी था उनका, ठीक है। अलिखित संविधान का अगर हमें एग्जाम्पल लेना हो तो अलिखित संविधान का एग्जाम्पल होगा, सबसे अच्छा एग्जाम्पल है ब्रिटेन। ब्रिटेन ब्रिटेन का संविधान जो है अलिखित है। ब्रिटेन का संविधान परंपराओं पर आधारित है, ब्रिटेन का संविधान रूढ़ियों पर आधारित है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ब्रिटेन का संविधान लिखा हुआ नहीं है। मैंने कहा ना, अलिखित संविधान जो है मैक्सिमम आप देखोगे तो एक समय में नहीं बनाया गया होता, ये धीरे धीरे विकसित होता चला आता है, धीरे धीरे विकसित चला होता है। जब हम उत्पत्ति के आधार पर पढ़ेंगे, दो प्रकार का संविधान है, निर्मित और विकसित। तो निर्मित का रूप कहाँ पे आ जाता है, लिखित में आ जाता है, और विकसित संविधान का रूप कहाँ पे आ जाता है, अलिखित रूप में आ जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उम्मीद है कि आप लोग को ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी। और यदि जो है <clears throat> आ, क्या तो उम्मीद है कि कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम थी इसलिए हम लोग बात कर रहे थे। हमारी जो टेक्निकल टीम होती है यहाँ बैठी होती है और बड़ा सहायता प्रदान करती है, बिना इनके तो रिकॉर्डिंग हो ही नहीं सकती। तो इसलिए जो है मैं बार बार टेक्निकल टेक्निकल टीम को धन्यवाद देता हूँ जो है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि लिखित और अलिखित संविधान में क्या अंतर है। उम्मीद है कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आया होगा। अगर समझ में आ गया है तो आप यस लिख दीजिए, तो मुझे भी ये क्लियर हो जाएगा कि हाँ आप लोगों को ये बातें समझ में आ गई हैं। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। संविधान के प्रकार में एक संशोधन के आधार पर, तो संशोधन के आधार पर लचीला और कठोर संविधान, लचीला और कठोर संविधान। आखिर में लचीला और कठोर संविधान क्या होता है इसको देख लेते हैं। लचीला और कठोर संविधान, ठीक है, लचीला और कठोर संविधान। चलिए, लचीला और कठोर और कठोर संविधान। तो देखो, लचीला संविधान वह होता है जिसमें संशोधन करना, जिसमें संविधान संशोधन करना, जिसमें संविधान संशोधन करना आसान हो, जिसमें संविधान संशोधन करना आसान होता है, आसान होता है। और आसान का मतलब है कि लचीले संविधान में दोस्तों जो संशोधन होता है ना, जो संशोधन होता है वह सामान्य प्रक्रिया के द्वारा हो जाता है। संशोधन जो होता है वो किस प्रक्रिया के द्वारा हो जाता है? सामान्य प्रक्रिया के द्वारा, सामान्य प्रक्रिया के द्वारा। और सामान्य प्रक्रिया क्या कहलाती है? यानी सामान्य बहुमत। सामान्य प्रक्रिया का मतलब होता है सामान्य बहुमत, और सामान्य बहुमत का क्या मतलब होता है? Fifty percent plus one, fifty percent plus one होता है। यानी कि आप देखो कि सरकार बनाने के लिए भी कितना चाहिए? फिफ्टी परसेंट प्लस वन, और संशोधन करने के लिए भी कितना चाहिए? फिफ्टी परसेंट प्लस वन। यानी कि जो प्रेजेंट टाइम में सरकारें होंगी किसी भी देश में, तो वह आराम से जहाँ पे लचीला संविधान होगा वहाँ पर आराम से संविधान संशोधन किया जा सकता है, ठीक है। और कठोर संविधान क्या होता है? कठोर संविधान की जब आप परिभाषा देखोगे, तो अब आप समझ गए होंगे कठोर संविधान क्या होता है, जिसमें संशोधन यानी संविधान संशोधन आसानी से नहीं हो सकते, संविधान संशोधन आसानी से नहीं होते हैं, नहीं होते हैं, होते तो हैं लेकिन संविधान संशोधन आसानी से नहीं होते, एक विशेष प्रक्रिया के द्वारा होता है, एक विशेष प्रक्रिया के द्वारा, एक विशेष प्रक्रिया के द्वारा संशोधन किया जाता है, के द्वारा संशोधन होता है। और ये विशेष प्रक्रिया क्या होती है दोस्तों, ये विशेष प्रक्रिया से क्या होती है, तो ये विशेष प्रक्रिया जो होती है, ध्यान रखिएगा, विशेष प्रक्रिया इसे कहते हैं विशेष बहुमत। विशेष प्रक्रिया को बोलते हैं विशेष बहुमत। और विशेष बहुमत में आप देखोगे तो आपका दो तिहाई बहुमत आता है, दो तिहाई बहुमत आता है। आप लोग तैयारी कर रहे हो तो आपको ये पता ही होगा कि 50% प्लस वन ज़्यादा होता है या फिर दो तिहाई ज़्यादा होता है, ठीक है। तो दो तिहाई बहुमत लाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। और कुछ जगहों पर तो यदि राज्य के यानी देश के संघीय व्यवस्था पर असर पड़ता है, देश के संघीय व्यवस्था, ये चीज़ें जो है भारत में भी पाई जाती हैं, अगर देश के संघीय व्यवस्था से संबंधित संशोधन हो रहा है तो केंद्र के साथ तो दो तिहाई बहुमत चाहिए ही, केंद्र से पास होने के लिए दो तिहाई बहुमत तो चाहिए ही, लेकिन साथ साथ आधे से अधिक राज्यों का समर्थन भी चाहिए, आधे राज्यों का समर्थन, आधे राज्यों का समर्थन या आधे से अधिक राज्यों का समर्थन भी चाहिए। मतलब कि ये पाना तो और थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, हाँ या ना। तो यहाँ पे आप देखिए कि लचीला और कठोर में क्या अंतर हो रहा है। लचीला संविधान यानी कि फ्लेक्सिबल चीज़ें, यानी कि फ्लेक्सिबल चीज़ें, जैसे, जैसे ये आ, आप कह सकते हैं ये तार, ये तार क्या है, ये फ्लेक्सिबल है, इसको हम किसी तरीके से मोड़ सकते हैं, किसी भी तरीके से, और ये परिवर्तित हो जाएगा, ठीक है ना। हम चाहें तो इसको ऐसे कर लें तो इसका रूप ये हो गया, हम चाहें तो इसको सीधा कर दें तो इसका रूप ये हो गया। ये है फ्लेक्सिबल, ठीक है ना। फ्लेक्सिबल संविधान में आराम से संशोधन हो सकता है, लेकिन कठोर संविधान में विशेष प्रक्रिया द्वारा संशोधन होता है। जैसे आ, हाँ, ये ये पेन हो गया, ये कठोर है, इसको अगर हम जबरदस्ती संशोधन करेंगे, जबरदस्ती मोड़ना चाहेंगे तो टूट जाएगा। हाँ, संशोधन हो सकता है इसमें भी, इसका रूप चेंज किया जा सकता है, लेकिन क्या सामान्य तरीके से चेंज हो सकता है? बिल्कुल नहीं। इसके लिए वैज्ञानिक पद्धति से एक विशेष प्रक्रिया अपनाएंगे तब जाकर हम इसका रूप चेंज कर सकते हैं, नहीं तो जबरदस्ती करेंगे तो क्या हो जाएगा, टूट जाएगा।
इसीलिए यहाँ पर जो विशेष प्रक्रिया है वह यह है कि सभी लोगों को कम से कम दो तिहाई लोगों को साथ में लेके चलें, नहीं तो व्यवस्था में गड़बड़ी पैदा हो सकती है, लोग जो है सरकार के खिलाफ भी हो सकते हैं। इसीलिए जो है यहाँ पर विशेष प्रक्रिया अपनाई गई है, ठीक है ना। अगर हम संघीय व्यवस्था में चेंज करना चाहते हैं और अगर हम राज्यों का समर्थन नहीं प्राप्त करें तो राज्य हो सकता है कि केंद्र से विद्रोह कर दें, कर सकते हैं। तो इसीलिए जो है ये प्रक्रियाएं कठोर बनाई गई हैं कि जल्दबाजी में चेंज ना हो पाए, जल्दबाजी में चेंज ना हो पाए। मैक्सिमम टाइम आप देखोगे तो जो लचीला संविधान है वो एकात्मक शासन व्यवस्था में देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि वह व्यवस्था में केंद्र ही सर्वे सर्वा होता है, राज्य के पास कोई पावर नहीं होता है। लेकिन जो ये आप कठोर संविधान देखोगे वह आप संघात्मक व्यवस्था में देखोगे, क्योंकि वहाँ पर केंद्र और राज्य दोनों को पावर मिले होते हैं। और भारत में इसका मिला जुला रूप है। भारत का संविधान जो है लचीला भी है, कठोर भी है, क्योंकि भारत के संविधान में कुछ विषय ऐसे हैं जो कि आराम से 50% प्लस वन से संशोधित किए जा सकते हैं, लेकिन कुछ प्रक्रियाएं ऐसी हैं जो विशेष प्रक्रिया से ही संशोधित किए जाते हैं। और अगर आप कठोर संविधान का एग्जाम्पल पूर्णतः लेना चाहते हो तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा यूएसए। यूएस यूएसए में जो है अभी तक लगभग लगभग 250 साल 300 साल का इतिहास हो गया है यूएसए के संविधान का। अभी तक यूएसए के संविधान में लगभग लगभग जो है 35 संशोधन के आसपास हुए हैं। कितने संशोधन? 35 संशोधन के आसपास हुए हैं। वहीं देखिए भारत में, जब हम भारत का एग्जाम्पल लेते हैं, भारत मिक्स है ना, तो भारत में जो है नॉर्मल तरीके से देखें तो 107 संविधान संशोधन हो चुके हैं। और अगर हम लचीले संविधान का एग्जाम्पल लेना चाहें दोस्तों तो इसका एग्जाम्पल यूके जो है बड़ा ही आसानी तरीके से लिया सकता है, क्योंकि यूके एकात्मक व्यवस्था का एग्जाम्पल भी है और साथ-साथ वहाँ पर केंद्र सरकार सर्वे सर्वा होती है और उसका संविधान अलिखित भी है, तो उसमें आराम से जो है संसद जब चाहे तब संशोधन कर सकती है। उम्मीद है कि आप लोग को ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी। तो यदि समझ में आ रही हैं तो यस करते जाइए। आगे चलते हैं। हाँ, विषय वस्तु यहाँ पे संघ के आधार पर एकात्मक संविधान और संघात्मक संविधान, ये मैंने आपको बता ही दिया है एकात्मक और संघात्मक के बारे में। उत्पत्ति के आधार पर विकसित और निर्मित संविधान, तो विकसित और निर्मित का मतलब समझ जाइए क्या होता है। विकसित और निर्मित का मतलब समझ जाइए क्या होता है। विकसित संविधान विकसित संविधान और निर्मित संविधान, और निर्मित संविधान। तो बड़ा ही आसान है, कोई टफ नहीं है, ये आप आराम से जो है समझ सकते हो। देखिए, जो विकसित संविधान होता है वह एक ही समय में नहीं बनाया गया होता, एक समय में नहीं बनता, एक समय में ही नहीं बनता, एक समय में ही नहीं बनता। समय के साथ साथ, समय के साथ साथ कानूनों को बनाया जाता है, कानूनों को बनाया जाता है, कानूनों को बनाया जाता है। यानी कि एक समय में एक साथ बैठकर इस संविधान को नहीं बनाया जाता है, जैसे जैसे आवश्यकता पड़ने पे। हाँ, ये भी आप कह सकते हो कि आवश्यकता अनुरूप, आवश्यकता अनुरूप, आवश्यकता अनुरूप इसका विकास किया जाता है, इसका विकास किया जाता है, विकास किया जाता है। इसे कहते हैं विकसित संविधान। और जानते हैं विकसित संविधान में एक और चीज़ है कि विकसित संविधान में संशोधन यानी बदलाव बड़े आसानी से होता है, संशोधन बहुत आसानी से होता है, बहुत आसानी से होता है, बहुत आसानी से होता है। और जो निर्मित संविधान होता है दोस्तों, निर्मित संविधान जो है, जो निर्मित संविधान होता है, ये एक ही समय में बना होता है। क्या होता है? एक समय में बना होता है, यानी इसका निर्माण कर दिया जाता है एक समय में, एक बैठक के द्वारा, यानी कि कुछ लोग होते हैं, हाँ, वो बैठक करते हैं, उसके द्वारा बन जाता है। और यहाँ पर आ, आगे चलकर, आगे चलकर संशोधन, संशोधन, संशोधन करने के लिए, संशोधन करने के लिए कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है, कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है, कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है। अब सिंपल सी बात है कि संविधान बन चुका है, नियम कानून बन चुके हैं, रिटर्न रूप में आ चुका है, तो आप ये थोड़ा कहेंगे कि अब इसको जो है डेली डेली बदला जाए जो है, नहीं। अब अगर आपका एक बार घर जो है निर्मित हो गया है तो आप उसको जो है लगातार थोड़ा तोड़ते हो, और यदि उसमें कुछ बदलाव करना है तो पहले आप पूरा एक प्रक्रिया का पालन करते हो, फिर जाकर जो है उसमें संशोधन करते हो। तो आपको विकसित और निर्मित संविधान भी समझ में आया होगा। देखिए, मैंने स्लाइड को ऐसे ही रखा ही है कि आप देखेंगे तो जो आ, लिखित संविधान जो होता है वो थोड़ा सा कठोर होता है और अलिखित संविधान क्या होता है, लचीला होता है। जो लचीला संविधान है वह एकात्मक व्यवस्था में देखने को मिलता है और जो कठोर संविधान है वह संघात्मक व्यवस्था में देखने को मिलता है। और जो एकात्मक शासन व्यवस्था में संविधान होता है वो विकसित होता है और संघात्मक व्यवस्था में क्या होता है, निर्मित होता है। बस यहाँ पर क्रॉस है, बाकी सब जो है एक लाइन में उसी लाइन में लिखा हुआ है, ठीक है ना। आगे बढ़ें तो यहाँ पे देखिए सब कुछ लिखा हुआ है। लिखित संविधान क्या होता है, देखिए ना, लिखित संविधान किसी देश की शासन व्यवस्था को चलाने की एक संगठित, सुव्यवस्थित, सुनिश्चित और सीमित दस्तावेज है। इसी के द्वारा उस देश की राजनीतिक व्यवस्था, देखिए साफ साफ लिखा है, राजनीतिक व्यवस्था, न्याय व्यवस्था आदि का परिपालन होता है। लिखित संविधान का निर्माण जनता के द्वारा, जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के द्वारा गठित संविधान सभा द्वारा होता है। मैंने कहा ना कि जो लिखित संविधान होता है उसके लिए एक सभा बैठाई जाती है जिसे हम अपने यहाँ संविधान सभा कहते हैं। लिखित संविधान एक स्पष्ट और टू द पॉइंट संविधान होता है, यानी हर बातें साफ साफ लिखी रहती हैं। लिखित संविधान एक निश्चित समय पर, यह भी शब्द मैंने लिया था, निश्चित समय पर तैयार होता है और एक निश्चित तिथि को इसे अधिनियमित और लागू किया जाता है, जैसे हमने आपको भारत के संविधान के बारे में बताया था। अर्थात इसे बार बार नहीं बनाया जाता। देखा, जो जो बातें कहा था वो सारी बातें यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। लिखित संविधान वैसे तो काफ़ी कठोर, देखिए लिखित संविधान क्या होता है, कठोर संविधान माना जाता है, किंतु इसमें संशोधन की व्यवस्था रहती है, नॉर्मल तरीके से नहीं होती है, बताया था ना मैंने वहां पे। हालांकि कुछ देशों का संविधान कठोर नहीं है, लिखित संविधान में संशोधन के लिए कुछ देशों में काफ़ी लचीली व्यवस्था होती है, जैसे श्रीलंका का संविधान। वहीं कुछ देशों में संशोधन की प्रक्रिया काफ़ी कठिन होती है, जैसे अमेरिका के संविधान में, ठीक है ना। यानी श्रीलंका का संविधान जो है वो लिखित तो है लेकिन इतना कठोर नहीं है, वहाँ नॉर्मल तरीके से संशोधन कर दिया जाता है। लेकिन देखिए यूएसए का संविधान, यूएसए संघात्मक व्यवस्था है, ठीक है ना, और श्रीलंका जो है वह एकात्मक व्यवस्था में आपको दिखता है। तभी जैसे अगर मैं आपको आ, बताना चाहूँ तो ये देखिए, श्रीलंका जो है नीले पॉइंट में है ना, श्रीलंका एकात्मक व्यवस्था में दिख रहा है। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि एकात्मक व्यवस्था में जो संविधान होगा उसमें संशोधन आराम से किया जा सकता है। तो यही बात जो है यहाँ पे कह रहा है, यही बात जो है यहाँ पे कह रहा है कि श्रीलंका का जो संविधान है वो लिखा तो हुआ है लेकिन यहाँ पर लचीली व्यवस्था अपनाई गई है। तो लचीली व्यवस्था तो है, लिखित तो है, लेकिन श्रीलंका क्या है, एकात्मक शासन व्यवस्था में।
आ, कुछ देशों में संशोधन लचीले और दृढ़ दोनों तरीके से होते हैं, जैसे अपने देश भारत का संविधान। यही बात मैंने आपको वहाँ भी बताई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ते हुए हम देखेंगे अलिखित संविधान के बारे में कह रहा है। मैं इसको पढ़ देता हूँ क्योंकि अब लिखा हुआ है तो इसको जो है पढ़ना सही रहेगा। आ, लिखा हुआ है कि अलिखित संविधान भी वास्तव में लिखित ही होता है। देखिए मैंने कहा था ना, वास्तव में लिखित ही होता है, किंतु इसको अलिखित संविधान कहने की अलग वजह है। क्या वजह है? इस तरह के संविधान का निर्माण पीढ़ियों के परंपराओं के द्वारा होता है। मैंने आपको कहा था कि अलिखित संविधान में परंपराओं का प्रयोग ज़्यादातर होता है। साथ साथ इसके सृजन की प्रक्रिया सतत चलती रहती है, यानी कि ये विकसित संविधान है जो लगातार विकसित हो रहा है। जब परिस्थितियां और समय की जरूरत हुई तो एक नया विधान बना लिया जाता है। समय समय पर कानून बनाया जाता है जरूरत के हिसाब से। मैंने आपको, आप देखिए इस पीडीएफ में जो है मैंने अलिखित संविधान में क्या लिखा कि एक समय में नहीं बनता, परंपराओं का रोल दिखता है, न्यायालयों द्वारा निर्णय का कानून कार्य करते हैं। यही बात यहाँ भी लिखा जा रहा है। देखिए परंपराओं द्वारा होता है, इसके सृजन की प्रक्रिया सतत चलती रहती है और समय की जरूरत हुई तो नया विधान बना लिया जाता है। ऐसा नहीं है कि पहले से ही कानून बना लिया गया है। साथ साथ अलिखित संविधान के लिए किसी संविधान निर्मात्री सभा का गठन नहीं किया जाता है। सेम बात मैंने आपको पहले भी बताई थी और यहाँ भी वो बात लिखी गई है। आ, बल्कि ये जनता के प्रतिनिधियों के द्वारा ही बनाए जाते हैं। जनता लगातार चुनती है और जो सामान्य कानून बनते जाते हैं वो संविधान में जो है जुड़ता चला जाता है। न ही इसके संपूर्ण निर्माण की कोई तिथि होती है जैसे भारत के लिए है, और न ही इसे लागू कराने की कोई तारीख होती है। भारत में जो है निर्माण कब हुआ, निर्मित कब हुआ, सबकी तारीख है। यह जैसे जैसे बनता है लागू होता जाता है। अलिखित संविधान काफ़ी लचीला माना जाता है, ठीक है, और इसे और इसमें आसानी से संशोधन किया जा सकता है, आसानी से संशोधन किया जा सकता है। अलिखित संविधान एकल शासन वाले देश में ही प्रचलित होते हैं। जितनी भी बातें मैंने आपको बताई हैं, जरा आप लोग कमेंट करके बताइए क्या वही सब बातें नहीं मिल रही हैं? आ? जितना आपने एकात्मक व्यवस्था और संघात्मक व्यवस्था पढ़ा था, क्या आपको लिखित और अलिखित संविधान में नहीं मिल रहा है? मिल रहा है, ठीक है ना। आ, अलिखित संविधान में विधायिका को सर्वोच्च स्थान प्राप्त होता है। आप देखिए यूके का संविधान जो है वो अलिखित है, विधायिका को सर्वोच्च जो है जगह प्राप्त हुआ है। वहाँ की जो पार्लियामेंट है वो सबसे ऊपर है। इसीलिए जब आपसे पूछा जाए who are sovereign in Britain, तो your answer is British parliament is a sovereign, ठीक है ना, ब्रिटेन में।
संसार के कुछ देशों ने संविधान का अलिखित स्वरूप अंगीकार किया है, हालांकि ऐसे देशों की संख्या बहुत ही कम है, ठीक है ना। तो इस तरीके से जो है आप देखोगे कि लिखित और अलिखित संविधान आपको देखने को मिलता है। आगे बढ़ें तो यहाँ पर नेक्स्ट स्लाइड में साफ-साफ है कि लिखित और अलिखित संविधान में क्या अंतर है। तो जो चीज़ें उन दोनों में है उन्हीं दोनों को हमने जो है यहाँ पर साथ में रख दिया है। कुछ चीज़ें मैं पढ़ दे रहा हूँ, समझा मैंने आपको पहले से दिया है, लेकिन कुछ चीज़ें मैं पढ़ दे रहा हूँ कि आपको क्लियर रहे, जब आप सुनते हो कोई चीज़ तो जल्दी याद हो जाता है। तो देखिए साफ-साफ लिखा हुआ है कि लिखित संविधान एक संविधान निर्मात्री सभा द्वारा निर्मित होता है और अलिखित संविधान किस पे, परंपराओं, सिद्धांतों और आवश्यकताओं के अनुसार निर्मित होता है। लिखित संविधान एक अधिनियमित संविधान होता है, अर्थात इस संविधान पर इसके पूर्ण रचित होने की तिथि दी गई होती है। इसके साथ साथ इसके लागू होने का एक निश्चित तिथि भी होती है। जबकि अलिखित संविधान एक अभ्युदित संविधान होता है, इसका मतलब है कि इसके पूर्ण रूप से रचित होने की कोई तिथि नहीं होती और इसके सृजन की प्रक्रिया क्या होती है, चलती रहती है। तो जिसमें लगातार सृजन होता रहेगा वह हरदम विकास करता रहेगा, जिसमें लगातार सृजन होता रहेगा वह लगातार विकास करता रहेगा। साथ साथ लिखित संविधान कानून के रूप में विधिवत अधिनियमित कानूनी दस्तावेजों में पाया जाता है। ये ध्यान रखिएगा, विधिवत अधिनियमित कानूनी दस्तावेजों में पाया जाता है। अलिखित संविधान में सरकार के सिद्धांत शामिल होते हैं जिन्हें कभी भी कानून के रूप में लागू नहीं किया गया है। ऐसे ही आप देखोगे कि लिखित संविधान ऐसे देशों में होता है जहां एकल, संघीय या अर्धसंघीय शासन की व्यवस्था होती है, जबकि अलिखित संविधान केवल एकल शासकीय व्यवस्था वाले देशों में होती है। यानी लिखित संविधान सब जगह पाया जा सकता है, एकल में भी, संघीय में और अर्धसंघीय भी, लेकिन जो अलिखित है वो केवल किसमें पाया जाता है, एकल शासकीय व्यवस्था यानी एकात्मक शासन व्यवस्था में। ये क्वेश्चन आपसे बन जाता है, ये वाला क्वेश्चन, ठीक है ना, ये जो लाइन है यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है कि अलिखित संविधान निम्न में से केवल पाया जाता है, तो आप क्या कहोगे कि एकल शासकीय व्यवस्था में पाया जाता है। लिखित संविधान में न्यायपालिका विधायिका से ज़्यादा शक्तिशाली होती है लिखित संविधान में, क्योंकि हर चीज़ का विवरण दिया हुआ है और यदि विधायिका आगे बढ़ने की कोशिश करेगी तो न्यायपालिका क्या करेगी, उसे रोक देगी। कार्यपालिका का स्थान उसके बाद होता है, जबकि अलिखित संविधान में देखिएगा यहाँ विधायिका ऊपर होगी, संविधान में विधायिका को सर्वोच्च स्थान होता है, फिर न्यायपालिका और उसके बाद कार्यपालिका होती है। यानी कि यहाँ पे साफ-साफ है कि लिखित संविधान में सबसे ऊपर न्यायपालिका, फिर विधायिका। हालांकि ऐसा है नहीं, तीनों बराबर रहते हैं, लेकिन बैलेंस ऑफ पावर होता है। लेकिन एकल संविधान में विधायिका ऊपर होगी, फिर जो है न्यायपालिका आएगी और फिर जो है कार्यपालिका आएगी। देन इसके बाद जो है आगे आप देखोगे तो आगे और भी जो है क्या-क्या अंतर हैं ये देखने को मिलेगा। नोट में देखो साफ-साफ लिखा हुआ है कि लिखित और अलिखित दोनों ही संविधान किसी देश की शासन व्यवस्था की धुरी होते हैं, यानी केंद्र होते हैं, और इन्हीं के इर्द गिर्द देश की सारी व्यवस्थाएं चलती हैं। दोनों तरह के संविधान के आधार पर ही देश की समस्त राजनीतिक, न्यायिक और अन्य कार्यप्रणाली चलती है। यानी कि चाहे संविधान लिखित हो चाहे अलिखित हो, दोनों सही है, कोई इसमें से खराब नहीं है। क्योंकि लिखित संविधान स्पष्ट और व्यवस्थित होते हैं, अतः यह संविधान ज़्यादा लोकप्रिय है और संसार में अधिकांश देशों ने इसे अपनाया है। उम्मीद है कि आपको जो है ये संविधान का टॉपिक समझ में आया होगा, और यदि समझ में आया होगा तो मैं आपसे अनुरोध तो नहीं करूंगा, लेकिन हाँ, एक सहयोगी होने के नाते आपके इस पद प्रदर्शन में साथ होने के नाते कहूँगा कि आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। आगे आप देखोगे तो आपके लिए जो है आज आखिरी दिन है, आज आखिरी दिन है, आज ध्यान में रखिए, आज पंद्रह तारीख है, ठीक है ना, पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस, पंद्रह नवंबर दो हज़ार तेईस जो है आज आखिरी दिन है, ठीक है ना। आ, और ध्यान में रखिएगा कि विद्यार्थियों की मांग पर उत्कर्ष ऐप में जो है दिवाली महाधमाका है और आज पंद्रह तारीख आखिरी दिन है। और नब कोई भी आप कोर्स लेंगे तो नब्बे परसेंट उसे उस पर छूट है, यानी कि ऑनलाइन में आपको नब्बे परसेंट तक छूट मिलेगी। साथ साथ जो टेस्ट सीरीज है उसी फीस में जो है आपको फ्री मिलेगी, और जो वैलिडिटी आपको दी जाती है उसमें छः माह की एक्स्ट्रा वैलिडिटी जोड़कर दिया जाएगा। आप जो है जो उत्कर्ष ऐप है वो गूगल पे प्ले में भी डाउन कर सकते हैं और ऐप स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज आखिरी दिन है, इस पर जो है आपकी नज़र होनी चाहिए, क्योंकि ये उत्कर्ष की तरफ से हमारे डायरेक्टर निर्मल गहलोत सर की तरफ से जो है विद्यार्थियों के लिए ये भारी छूट दी गई है। तो चलिए अगले सीरीज में मिलेंगे, अगले क्लास में मिलेंगे, इसी जोश के साथ, इसी विश्वास के साथ कि हम और आप साथ साथ तैयारी को एक दिशा देंगे। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा और पढ़ते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।